नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS में हूं आपके साथ शुभम यादव। आज आपको हमारी खबर की टैगलाइन ने थोड़ा सोचने पर मजबूर कर दिया होगा कि आखिर हमने ये टाइटल अपनी इस खबर को क्यों दिया है। दरअसल इन दिनों रीवा जिले में अभियान की फिटकरी जिले की जनता पर इस कदर ये रीवा पुलिस घिसे जा रही है कि बिना घाव बिना जख्म पूरा शरीर छछला जाए। पहले हेलमेट अभियान, फिर सिगरेट अभियान और अब गुटखा अभियान। जरा ध्यान से सुनिएगा, ये सिगरेट गुटखा छुड़ाने का है अभियान, खाने का नहीं। लेकिन यहां समझने वाली बात यह है कि इन अभियानों से क्या हासिल हो रहा है। माफ कीजिएगा, लेकिन हमारा हिसाब पुलिस की किताब से इसलिए फिट नहीं बैठता क्योंकि अभियानों की नौटंकी अपच हो जाती है। आप सोचेंगे ऐसा क्यों है, तो इस क्यों का जवाब भी है। देखिए रिपोर्ट। हाल ही में एडिशनल एसपी अनिल सोनकर समेत कई पुलिस वाले और समाज सेवी संस्थानों से जुड़े हुए लोग धोबिया टंकी के आसपास की कई दुकानों में पहुंचते हैं। दुकान चलाने वाले लोगों से गुटखा सिगरेट के तमाम पैकेट निकलवाए गए और सारे पैकेट आग के हवाले कर दिए गए। इतना ही नहीं, पूरी नौटंकी को आकार देकर इन्हीं लोगों से सिगरेट गुटखा नहीं बेचने की शपथ भी दिलाई गई। लेकिन सवाल यह है कि क्या यही पुलिस रीवा के हर चौराहों में खुले प्योसरा जैसे शराब खानों की शीशियों को आग के हवाले करने का दम रखती है? क्या पुलिस की पूरी पलटन को गुड़हाई बाजार के बड़े व्यापारियों के गुटखा सिगरेट से भरे गोदामों को जलाकर राख नहीं कर देना चाहिए? क्या ट्रांसपोर्ट नगर में रोजाना लाखों के सिगरेट और गुटखा के पैकेट उतारने वाले ट्रकों को जब्त कर आग के हवाले नहीं कर देना चाहिए? क्या इस पुलिस में दम है कि बॉलीवुड के तमाम एक्टर और दाने दाने में केसर का दम बताकर सबको विमल पान खाने का ज्ञान देने वाले अजय देवगन और राजा महाराजाओं की शान बताकर रजनीगंधा खाने वालों राजश्री को पान मसाला बताने वाले सलमान खान पर कुछ कर पाए? जी नहीं। लेकिन हर दफा हर अभियान की नौटंकी के बीच अगर कोई पीसे जाते हैं, अगर कोई दबाए जाते हैं, तो गरीब तबके के लोग, छोटे दुकानदार, हर अभियान इन्हीं के लिए बना है। ये मैसेज इस खबर के जरिए उन समाज सेवी संस्थानों की दुहाई देकर गरीबों को नुकसान करने वालों के लिए भी है। समाज की सेवा करनी है तो उठाइए बोरिया बिस्तर और तमाम गुटखा फैक्ट्रियों के सामने धरना दीजिए। एडिशनल एसपी अनिल सोनकर रीवा एसपी और रीवा कलेक्टर के दिशा निर्देशों के तहत अभियान चलाए जाने की बात कर रहे हैं। कलेक्टर साहब को तो समझना चाहिए कि सरकारी विभागों के दर्जनों दफ्तरों का दौरा अगर कर लें और जांच कर डालें तो आम जनता से ज्यादा इन्हीं के बाबू और अधिकारी पान खाए पान दबाए मिल जाएंगे। खैर, ऐसे अभियानों से हमारा कोई बैर नहीं है, लेकिन हद होगी पार तो सवाल जरूर होंगे आर पार। फिलहाल इस पूरी खबर पर क्या सोचते हैं आप, क्या है आपकी राय, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए VIRAT 24 NEWS. नमस्कार।